कि मतलब ये कितनी छोटी चीज़ों पे आज आ चुके हैं। आप जहाँ आपका ध्यान भी नहीं जाएगा शायद ये वहाँ भी पहुँच चुके हैं।
मतलब निर्दलीय होने पर भी इनके काम अगर सरकार ने नहीं किए हैं तो अभी भी सरकार हिमाचल में कांग्रेस की है, तो इनको क्या लगता है कि बीजेपी ज्वाइन करने के बाद क्या इनके काम हो जाएंगे?
इस्तीफ़ा नहीं भी दिया होता और विधायक भी रहते तब भी तो उन्होंने काम करने नहीं थे हमारे तीन साल। तो कम से कम अब इलेक्शन लड़ेंगे, जीतेंगे, हमारे साथ केंद्र का सहारा होगा और हमारे काफ़ी स्कीम्स वगैरह, काफ़ी फंडिंग वगैरह हम केंद्र से लेकर वो काम कर सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इस विशेष इंटरव्यू में। और आपको बताऊं, आज आप जो इस वक्त आप फ्रेम में मेरे साथ दिख रहे हैं Swati Zar हैं और ये आपको बता दूं हमीरपुर से प्रत्याशी हैं बीजेपी के Ashish Sharma जी, उनकी ये वाइफ हैं और आज हम इनसे चर्चा करेंगे। और साथ ही आपको इनके बारे में बता दें कि जब अभी हमने इनको देखा है, इनको आशीष जी के बिल्कुल साथ साथ चलते देखा है, कंधे से कंधा मिलाकर उनके साथ चलती हैं और उनको हर जगह सपोर्ट करती हैं, चाहे सोशल वर्क की बात की जाए चाहे पॉलिटिक्स की बात की जाए। तो आज पूरा इंटरव्यू उनके साथ हम बात करेंगे पॉलिटिक्स के बारे में कि अब की बार जो चुनाव हो रहे हैं उन उनके बारे में इनसे बात करेंगे। तो मैम सबसे पहले आपका स्वागत है और thank you so मच कि आपने इतने बिजी शेड्यूल से हमें समय दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.
मैम कैसा चल रहा है प्रचार?
बढ़िया चल रहा है, सुबह से लगते हैं शाम हो ही जाती है।
देखिए अभी जैसे आपने खुद बताया आप सुबह से शाम तक निकले होते हैं, तो आप हाउसवाइफ भी हैं, कैसे आप मैनेज करती हैं घर के साथ ये जो चुनाव प्रचार है और भी जो कार्यक्रम रहते हैं, कैसे घर और इन बाहर के कार्यों को मैनेज कर रहे हैं आप?
जी जी। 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 एक्चुअली मुझे ये शायद ब्लेसिंग है कि हमारी जॉइंट फैमिली है, तो हम लोग तेरह चौदह जने हैं एक फैमिली में, तो मुझे इतना एफर्ट नहीं करना पड़ता। मतलब ये होता है कि हाँ शाम को बच्चों को सुलाना, फिर उठाना, नहलाना और वैसे, बट अभी उनकी छुट्टियां हैं तो उस चीज़ से मुझे काफ़ी रिलीफ है। और उसके बाद फिर मेरा रूटीन चालू होता है और फिर मैं फील्ड में निकल आती हूँ।
मैम अभी देखिए आप अलग जगह प्रचार करने जाती हैं, आशीष जी अलग जगह प्रचार करने जाते हैं, तो आप लोगों ने कैसे काम बांटा हुआ है कि आप ऐसे करेंगे मैं ऐसे करूँगी?
एक्चुअली मैं आपको रियलिटी बताऊं, हम लोगों की इस बारे में कोई भी डिस्कशन नहीं हुई है। जिस दिन फिफ्थ को ही हमारा चुनाव जो है अनाउंस हुआ था, हमने उसी दिन, आशीष उस टाइम दिल्ली में थे और हमने हमीरपुर से चालू कर दिया था। जहां मार्केट में हमने सुना था, बस उस दिन से हमने प्रचार शुरू कर दिया था। डे वन से लेके अभी तक टिल now अभी हमने कोई डिस्कशन नहीं करी है कि आपने कहाँ जाना है, आपका क्या प्रोग्राम है या मेरा क्या प्रोग्राम है। ना उनको पता होता है मेरा, ना मुझे। तो खैर अभी उनकी साइट से पता चल जाता है कि कहाँ गए हैं।
अच्छा मैम देखिए अभी पिछले कल की ही ये बात है कि आपके घर के सामने स्पीड ब्रेकर था एक और स्पीड ब्रेकर तोड़ दिया गया, तो उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
जी। जी, जी, जी। जी। उसके बारे में तो अब मुझे लगता है पूरी दुनिया ही बोल चुकी है कि मतलब ये कितनी छोटी चीज़ों पे आज आ चुके हैं। आप जहाँ आपका ध्यान भी नहीं जाएगा शायद ये वहाँ भी पहुँच चुके हैं। मुझे लगता है इनका पूरे प्रदेश से में नज़र कम और हमारे घर के आसपास ज़्यादा नज़र हो रखी है।
क्या लगता है आपको, जैसे आप आपकी तरफ से भी सरकार पे आरोप रहते हैं कि प्रेशर पॉलिटिक्स खेली जा रही है सरकार की तरफ से?
जी, वो प्रेशर पॉलिटिक्स तो है, पर हम लोग बिलीव करते हैं अपने कर्मा में, तो हम उसका बेस्ट कर करने की ट्राई करते हैं, प्रयास करते हैं कि हम अच्छे से अच्छा काम कर सकें, मेहनत के साथ कर सकें। और आशीष का मुझे लगता है आप लोगों को भी पता होगा कि कितने हार्ड वर्किंग है, चाहे वो बिज़नेस में रहे, चाहे पॉलिटिक्स में आए या सोशल सर्विस में रहे, वो शुरुआती दौर से मतलब उनमें एक जुनून है किसी भी काम को लेकर। जब वो किसी भी फील्ड में उतरते हैं तो अपना हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट वो अपना बेस्ट देते हैं।
स्वाति जी, देखिए सुक्खू जी ने बयान दिया है कि जैसे आशीष जी हैं और भी दो निर्दलीय जो विधायक थे कि अगर उनको मतलब उनको इस्तीफा देने की क्या ज़रूरत पड़ गई, अगर उनको सपोर्ट करना ही था तो वो जैसे अपना समर्थन कांग्रेस को दे रहे थे वैसे ही वो अपना समर्थन BJP को भी दे सकते थे, लेकिन ऐसी क्या स्थिति आन पड़ी कि उनको इस्तीफा देकर BJP ज्वाइन करनी पड़ी?
जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी। जैसे कि आप जानते हैं जब निर्दलीय चुनाव वो लड़े थे तब उन्हें पार्टी का टिकट नहीं मिल पाया था। हालाँकि वो सर्वे की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भी टॉप पे जा रहे थे दोनों पार्टीज़ में इनफैक्ट। तो अ, उनकी इच्छा शुरू से थी कि उनको BJP से टिकट मिलता, लेकिन मिल नहीं पाया था किन्हीं कारणों से। उसके बाद शायद भगवान ने यही समय तय किया होगा, क्योंकि हर चीज़ का एक टाइम होता है, बेस्ट टाइम होता है, जहाँ पे जब वो काम होना होता है। और हो सकता है इंडिपेंडेंट हम इसलिए लड़े होंगे क्योंकि हमें शायद ये चीज़, क्योंकि जब पार्टी से लड़ते हैं तो कोई भी बोल देता है, आपका इतना हार्ड वर्क नहीं दिखता कि इसके साथ कैडर है, ये है, वो है। उस टाइम हमारे पास कोई भी कैडर नहीं था, जो भी था हमारे साथ जनता का साथ था। वो हमें रियलिटी उस टाइम पता लगी कि आशीष पे कितना ज़्यादा जनता विश्वास करती है, उसके काम को कितना ज़्यादा अप्रिशिएट करती है। और बाकी साथ में ईश्वर का आशीर्वाद हो तो इंसान कठिन से कठिन परिस्थिति से निकल जाता है। और रही इस्तीफ़े की बात, तो आप जैसे कि कह रहे हैं कि अभी क्या ज़रूरत थी, एक्चुअली पहले भी कई कुछ नेताओं ने ज्वाइन किया है, सपोर्ट की है, लेकिन हर किसी को टिकट नहीं मिल पाता। हर समय की अपनी परिस्थिति होती है, परिस्थिति ही स्थिति तय करती है। और हो सकता है वो कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी, वो आदेश ईश्वर का ही होगा जब ये मौका आपको सीधा-सीधा एक बड़े नेतृत्व से आपको मिल रहा है, तो मुझे लगता है उस चीज़ को खोना नहीं चाहिए था। जिस मौके को हम उस समय तलाश रहे थे, शायद ये समय था उसका पूरा होने का। और मेन चीज़ जो थी इस्तीफ़े की, इलेक्शन लड़ने की वो ये थी कि निर्दलीय तौर पर आप एक अकेले हो जाते हो क्योंकि आपको किसी पार्टी का सपोर्ट नहीं होता और प्रदेश सरकार हमारे साथ वैसे कोऑपरेट नहीं कर रही थी। तो कम से कम हमें ये था कि एक सशक्त गवर्नमेंट के साथ हम जुड़ेंगे तो जो है हमें एक खुद को भी मजबूती मिलेगी एज अ विधायक और हम जनता के काम भी करवा पाएँगे, क्योंकि ये भ्रम भी फैलाया जा रहा है कि यहाँ पे कांग्रेस की सरकार है तो बीजेपी के विधायक का कैसे काम होगा। लेकिन इस चीज़ के लिए मैं बोलना चाह रही हूँ कि एक तो नियत होनी चाहिए काम करने की, उसी पे नियति डिपेंड करती है। और अगर कोई काम करने की निष्ठा रखता होगा तो वो अगर जीतते हैं तो वो एमपी हमारे यहाँ के अनुराग जी हैं, उनके फंड से वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं। और राज्यसभा के जो मेंबर हैं हर्ष महाजन जी, जिनको उन्होंने जितवाया, उन्होंने उनको आश्वस्त किया कि मैं आपको फंडिंग करूँगा आपके विकास के कामों के लिए। और नड्डा जी अभी स्वास्थ्य मंत्री बने हैं, उनसे हम हक से मांग सकते हैं, क्योंकि सेम पार्टी जब होती है और प्रदेश से बड़ा तो देश ही है, तो देश की जो केंद्र में पार्टी है वो यहाँ हिंदुस्तान में नहीं, हमारे भारत में नहीं, पूरे विदेश तक में सभी को पता है कि कितनी सशक्त और मजबूत सरकार है। तो हमें अगर उसका सहयोग मिल रहा है तो इससे ज़्यादा सौभाग्य मुझे नहीं लगता हमारा कुछ हो सकता है। और विधायक निधि देखिए कोई नहीं रोक सकता, और इच्छा निधि कोई नहीं रोक सकता, और जो सैलरी मिलती है वो कोई नहीं रोक सकता। उन्होंने पहले भी कहा था कि तनख्वाह का एक एक पैसा गरीब कल्याण के लिए जाएगा, और आरटीआई के थ्रू जो है वो कोई भी जांच करके देख सकता है कि आज दिन तक की 15-16 महीने की जितनी भी तनख्वाह थी वो किन किन लोगों के ज़रूरतमंदों के खाते में गई है।
मतलब निर्दलीय होने पर भी इनके काम अगर सरकार ने नहीं किए हैं तो अभी भी सरकार हिमाचल में कांग्रेस की है, तो इनको क्या लगता है कि बीजेपी ज्वाइन करने के बाद क्या इनके काम हो जाएंगे?
वो हम मानते हैं, अगर इस्तीफ़ा नहीं भी दिया होता और विधायक भी रहते तब भी तो उन्होंने काम करने नहीं थे हमारे तीन साल। तो कम से कम अब इलेक्शन लड़ेंगे, जीतेंगे, हमारे साथ केंद्र का सहारा होगा और हमारे काफ़ी स्कीम्स वगैरह, काफ़ी फंडिंग वगैरह हम केंद्र से लेकर वो काम कर सकते हैं। अगर हम केंद्र के साथ नहीं जुड़े होते और निर्दलीय सिर्फ तनख्वाह लेने के लिए बैठे होते तो मुझे नहीं लगता लोगों के हम काम कभी भी करवा सकते और हम तीन साल लोगों के नहीं बर्बाद कर सकते थे। और आशीष भी कोई घर में बैठने वाले इंसानों में से नहीं है, वो मेहनती इंसान है, वो ना अपना तीन साल बर्बाद कर सकता था ना लोगों का।
देखिए स्वाति जी, आप खुद एक महिला हैं, तो क्या आपके दिमाग में महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए कुछ ऐसे प्लान्स हैं जो आप आशीष जी को सजेस्ट करेंगी अगर वो जीत कर विधायक बनकर आते हैं तो?
जी बिल्कुल, एक तो हमारे इवन मैं तो एज अ महिला हमेशा महिलाओं की सपोर्ट में रहती हूँ और आशीष भी जहाँ तक मैंने आज दिन तक देखा है कि महिलाओं की बहुत इज़्ज़त और मान सम्मान करते हैं, शायद इसीलिए हमने महिला मंडलों से स्टार्ट किया था, उनको सम्मानित करना स्टार्ट किया था और महिला शक्ति का हमें वैसे भी बहुत सहयोग मिला था। और मेरा तो ये सिर्फ महिलाओं और बच्चों के लिए नहीं, सभी के लिए मेरी एक मुझे लगता है शायद बचपन से इच्छा है कि मैं कुछ मेंटल हेल्थ के लिए करना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत सारे, क्योंकि इतनी अवेयरनेस हमारे शायद, मैं इंडिया की नहीं बात करूँगी, अपने स्टेट की भी बात करूँगी कि बहुत लोग एंजाइटी डिप्रेशन का शिकार हैं। हालाँकि उनको ये महसूस नहीं हो पाता कि वो कब इस चीज़ में चले गए हैं, क्योंकि उनका परिवार उनको समझ नहीं पाता है। उनको लगता है कि साइकेट्रिस्ट जो हैं उनके साथ सिर्फ वही जाते हैं जो मानसिक रूप से अनस्टेबल हैं या पागल लोग जाते हैं, मैं कॉमन लैंग्वेज में बोलना चाहूँगी, जो कि ऐसा नहीं है। एंजाइटी और डिप्रेशन से इतने ज़्यादा लोग सफ़रर हैं, मुझे दुख होता है। लोग ये तो देखते हैं कि जब किसी की डेथ होती है या सुसाइड करते हैं, लोग ये तो सोचते हैं कि क्या ज़रूरत थी, उसका दिमाग ख़राब था, ये था। और आपको पता है कि किसी को एक थोड़ी सी चोट भी लग जाए तो भी वो कैसे आ, मतलब इंसान फील करता है। तो ये तो एक लाइफ है और लाइफ को ख़त्म करने के लिए एक बहुत ज़्यादा बड़ी हिम्मत चाहिए होती है, जो कि आ, हर किसी में क्या किसी में भी नहीं होती है, मैं कह सकती हूँ। लेकिन उस टाइम उस उस इंसान के बारे में ये नहीं सोचता वो कौन सी मेंटल स्टेट में जाकर ये डिसीज़न लेता है। और बच्चों के लिए मैं ये कहना चाहूँगी कि बच्चों के लिए भी, स्पेशली गर्ल्स के लिए भी मेंटली स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। आजकल बच्चों को इतना पैम्पर किया जा रहा है जिसकी वजह से वो डेलिकेसी आ रही है उनके बिहेवियर में भी और सेंसिटिव होते जा रहे हैं, तो शायद वो कुछ भी टॉलरेट नहीं कर पा रहे। तो मुझे लगता है थोड़ा पेरेंट्स को प्यार के साथ साथ स्ट्रिक्ट भी होना चाहिए और टीचर्स भी अगर आपके बच्चे को डांटते हैं तो मुझे नहीं लगता पेरेंट्स को इंटरफेयर करना चाहिए, जो कि मैं इस चीज़ में टीचर्स के भी सपोर्ट में हूँ। अगर गलत है तो आपको बोलना चाहिए बच्चों के लिए।
देखिए अभी स्वाति जी ने पेरेंटिंग पे और मेंटल हेल्थ पे काफ़ी अच्छे विचार हमारे साथ साझा किए हैं और मैम को काफ़ी नॉलेज भी है, लगता है मुझे मेंटल हेल्थ और एनजाइटी के बारे में, डिप्रेशन के बारे में, पेरेंटिंग के बारे में इन्होंने बात की। तो अगर हम चाहें तो एक पूरा एपिसोड मैम आपके साथ निकाल सकते हैं इन टॉपिक्स पे। बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय हमें देने के लिए और आपको बेस्ट विशेज़ आगे कैंपेनिंग के लिए।
Thank you so much.
Facebook पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।